हे गाइस, मैं हूँ सीमा और DAAWAT चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत दिल से स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ग्लिटरी चमचमाता हुआ shimmer cake. तो ये रेसिपी बहुत ही आसान है गाइस, और हाँ, बिना shimmer pump के आज हम लोग ये shimmer cake बनाएंगे। चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। अगर ये वीडियो रेसिपी आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है, पसंद आती है, इसमें जो मैं ट्रिक्स बताऊंगी वो आपको अच्छे लगते हैं, तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर केक के लिए बैटर तैयार करते हैं। तो मैंने यहाँ पर केक का premix लिया है गाइस डेढ़ कप। वज़न से अगर हम लोग देखेंगे तो ये 200 ग्राम premix मैंने लिया है Red velvetcake का। इसमें मैंने दो tbsp के करीब ये कुकिंग oil भी डाल दिया है। और बस अब हम लोग यहाँ पर एक कप पानी थोड़ा-थोड़ा इसमें मिला देंगे। ये रेडीमेड premix आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो Homemade premix भी। इससे पहले हमने Red velvetcake का premix घर पे कैसे बनाना है बहुत ही आसानी से, उसका भी वीडियो देखा है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर उसकी लिंक देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं बस इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाकर इसका एकदम स्मूथ बैटर तैयार कर लेती हूँ। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में एकदम से ही पानी इसमें ऐड नहीं करना है गाइस, नहीं तो ये बैटर हमारा बहुत ज़्यादा पतला हो जाता है। देखिए कितना प्यारा कलर भी इसे आया है। सेम इसी तरह का Red velvetcake premix हम लोग घर पे ही बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा बैटर ये बिल्कुल तैयार है। अब हम लोग यहाँ पर इसके लिए टिन ग्रीस करके तैयार करते हैं। तो यहाँ पर मैंने आज ये सेवन इंचेस का टिन लिया है, आधा किलो का केक है तो आप सिक्स इंचेस का ही टिन लीजिए, लेकिन मुझे थोड़ा सा ना, अ, केक बड़ा सा चाहिए था साइज़ में, हाइट कम भी हो तो भी चलेगी, इसीलिए मैंने यहाँ पर आज ये सेवन इंचेस का टिन लिया है। तेल से ग्रीसिंग करने के बाद, बटर पेपर डालने के बाद हम लोग अब ये बैटर भी उसमें डाल देंगे। हाफ टी स्पून मैंने यहाँ पर इसमें वनीला एसेंस भी डाल दिया है। अब ये बैटर हम लोग इसमें डाल देंगे। देखिए बैटर की कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा ना ही ये पतला होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा। अब बस दो से तीन बार इसे इस तरह से टैप कर लेंगे। यहाँ पर ये केक बेक करने के लिए मैंने पतीला दस मिनट पहले ही लो फ्लेम पर प्रीहीट होने के लिए रख दिया था। अब इसमें मैंने नीचे एक स्टैंड भी डाल दिया है, उसके नीचे उसके ऊपर रख देंगे ये केक टिन। और बस अब हम लोग इसे पैंतीस से चालीस मिनट तक लो फ्लेम पर बेक होने देंगे। यहाँ पर पूरे चालीस मिनट कंप्लीट हो चुके हैं गाइस। हमारा केक देख सकते हैं बिल्कुल रेडी है। ये अंदर तक बेक हुआ है कि नहीं इसे चेक करने के लिए मैं यहाँ पर टूथपिक इसमें डालकर देख लेती हूँ। और केक हमारा पूरी तरह से ठंडा होने के बाद ही हमें इसे डीमोल्ड करना है। अब ये केक हमारा ठंडा हो चुका है, चलिए इसे टिन से बाहर निकाल लेते हैं।
तो देखिए गाइस, बढ़िया सा हमारा स्पॉन्ज यहाँ पर तैयार हुआ है। भले ही इसकी हाइट अच्छी ना हो, क्योंकि हमने यहाँ पर आज सेवन इंचेस का टिन यूज़ किया था। अगर आपको हाइट ज़्यादा चाहिए तो आप सिक्स इंचेस का और ढाई इंच उसकी विड्थ होनी चाहिए, इस तरह का टिन आप यूज़ कर सकते हैं। आज हम लोग यहाँ पर हार्ट शेप का ये केक बना रहे हैं। तो सबसे पहले आपको राउंड शेप वाले टिन से इस तरह का हार्ट शेप वाला केक कैसे तैयार करना है वो आपको बताती हूँ। सबसे पहले आपको इस केक के ऊपर प्लस का साइन बनाना है और बाद में ये जो दोनों लाइंस है वो एक दूसरे में इस तरह से जॉइन करनी है। देखिए इस तरह से एक एरो का साइन यहाँ पर बन चुका है। यहाँ पर हमने सिर्फ मार्क्स करके रखे हैं ऊपर। अब केक के लेयर्स हम लोग यहाँ पर कट कर लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर तीन लेयर्स भी कट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर सिर्फ दो लेयर्स में ही इस स्पॉन्ज को कट कर लिया है। तो देखिए बढ़िया से हमारे दो लेयर्स भी कट होकर तैयार है। अब हम लोग केक के decoration की तैयारी करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर थोड़ी सी whipped cream इस केक बोर्ड के ऊपर डाल दी है ताकि हमारा केक जगह से बिल्कुल भी ना हिले। इसके ऊपर हम लोग डाल देंगे नॉर्मल water. चाहे तो आप शुगर सिरप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आज मैंने सिर्फ यहाँ पर पानी का इस्तेमाल इसे सोक करने के लिए किया है। इस तरह से अच्छी तरह से ये स्पॉन्ज पूरा सोक कर लेंगे और इसके ऊपर डाल देंगे whipped cream. Whipped cream की डिटेल रेसिपी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। हमने कई बार whipped cream की रेसिपी देखी है, परफेक्ट तरीके से उसे कैसे बनाना है, स्टिप पिक्स उसके कैसे आते हैं, सारे आपके जो डाउट्स हैं whipped cream के बारे में वो वीडियो देखने के बाद क्लियर हो जाएंगे। Whipped cream इस तरह से मैंने लगा दी है और स्पैचुला की मदद से उसे फैला भी दिया है। अब जो दूसरी लेयर है गाइस ऊपर वाली, उसे भी मैंने इस तरह से रख दिया है। अब इसे भी हम लोग पानी से सोक कर लेंगे। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पर थोड़े से इसे स्पॉन्जी बनाते हैं। ऊपर का हिस्सा है तो इसके ऊपर पोर्स नहीं है तो हमने टूथपिक की मदद से इस तरह से कर दिए हैं और अब चम्मच की मदद से मैं इसके ऊपर थोड़ा सा ये पानी भी डाल देती हूँ। अब ये भी दूसरी लेयर हमारी सोख होकर तैयार है। अब इसे हम लोग जो हमने एरो का शेप दिया था वहाँ पर बस इसे कट लगा लेंगे, क्योंकि हमें आज राउंड टिन से ही हार्ट शेप बनाना है। तो ये ट्रिक आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो बस आपको क्या करना है इस तरह से, और क्रीम लगाने के बाद ही आप यहाँ पर ये स्पॉन्ज का हिस्सा जो है उसे कट कीजिए। अब ये जो दूसरा भी है उसे भी हम लोग ऊपर की साइड तक इस तरह से लगा लेंगे। देखिए हमारा यहाँ पर ये हार्ट शेप तैयार हुआ है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसके बीच में जो हिस्सा है उसे बस इस तरह से थोड़ा सा कट लगा लेंगे। अब ये परफेक्ट हार्ट शेप हमारा यहाँ पर तैयार हो जाता है।
तो देखिए यहाँ पर हमने राउंड टिन से ही हार्ट शेप का केक बनाकर तैयार किया है। मैं तो कहती हूँ आपके पास कोई भी टिन अगर ना हो और सिर्फ राउंड शेप के भी टिन हो तो आप सारे शेप्स के अलग-अलग केक बना सकते हैं। अब यहाँ पर जो whipped cream है गाइज, उससे मैं इसे थोड़ा सा कवर कर देती हूँ, क्योंकि अब हमें यहाँ पर केक को पूरी तरह से whipped cream से कवर करना है। हम लोग सिर्फ इसे थोड़ा सा क्रम कोट करेंगे क्योंकि बाद में हमें ऊपर से क्रीम डालनी है। तो यहाँ पर जहाँ पर भी आपको थोड़े से गैप्स वगैरह दिखते हैं ना, वहाँ पर आपको इसे फिल करना है क्रीम से। और बस स्क्रैपर की मदद से, नहीं तो इस तरह के प्लास्टिक के टुकड़े से भी आप इसे स्मूथ बना सकते हैं। ऊपर मैंने इसे बिल्कुल भी थोड़ा सा डोम शेप आया है तो भी मैंने इसे कट नहीं किया है, देख सकते हैं, क्योंकि इससे हमारा जो हार्ट शेप का केक होता है गाइज वो और भी ज़्यादा खूबसूरत लगता है, इसे थ्री डी इफेक्ट मिलता है। तो इसीलिए ऊपर का जो डोम शेप आया है वो मैंने कट नहीं किया है। तो यहाँ पर भी मैं थोड़ी सी क्रीम लगाकर इसे भी प्लेन कर देती हूँ ताकि थोड़ी सी इसकी जो लेवलिंग है वो अच्छी आए, क्योंकि यहाँ पर जहाँ पर भी हमने ये दो साइड के टुकड़े लगाए हैं वो थोड़े से नीचे गए थे। और बस यहाँ पर मैंने जो whipped cream थी उसमें हल्का सा रेड कलर डाल दिया है, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं, थोड़ा सा ही एक या दो ड्रॉप्स मैंने यहाँ पर जेल फूड कलर का इस्तेमाल किया है। और बस अब हम लोग यहाँ पर ये जो रेड whipped cream है गाइस उसकी मदद से केक को कवर कर देंगे। चाहे तो आप यहाँ पर वाइट जो प्लेन वाली क्रीम होती है उससे भी इसे कवर कर सकते हैं, लेकिन आज हम लोग यहाँ पर जो shimmer cake बना रहे हैं ना, तो उसकी वजह से क्या होता है, कई बार अगर अंदर से वाइट क्रीम होती है जहाँ पर भी हम लोग shimmer अच्छी तरह से नहीं लगा पाते हैं वहाँ पर वो दिखता है अंदर की क्रीम वाइट वाली। आज हम लोग यहाँ पर ये जो एडिबल shimmer होता है इस तरह का, वो मार्केट में आपको केक की दुकान पर जहाँ पर भी केक का सामान मिलता है वहाँ पर आराम से मिल जाता है। 200 या 250 रुपये में आपको ये डब्बी इस तरह की मिल जाती है। आज हम लोग बिना shimmer pump के ये केक बना रहे हैं। तो मैंने जो चाय की छलनी होती है गाइस उसका यूज़ किया है, क्योंकि ये हर किसी के घर में होती है, तो आप बहुत ही आराम से ये shimmer cake घर पर ही बना सकते हैं बिना shimmer pump के। तो देखिए जैसे हम लोग रंगोली में इस तरह का ग्लिटर डालते हैं, सेम उसी तरह से आपको ये करना है। ऊपर आपको क्या करना है, यहाँ पर इस तरह से छलनी में थोड़ा सा ये shimmer डालना है और बाद में इस तरह से इसके ऊपर आपको स्प्रेड करना है। देखिए कितना ज़्यादा ये खूबसूरत लग रहा है। और जो केक की साइड्स है वहाँ पर भी हम लोग इस तरह से थोड़ा सा उसे उठाकर ये shimmer उसके ऊपर डाल देंगे। देखिए चमचमाता हुआ रेड कलर का ये हार्ट हमारे यहाँ पर तैयार है।
बहुत ही ज़्यादा ये खूबसूरत लग रहा है। जो एक्स्ट्रा की नीचे की ग्लिटर है, shimmer है, उसे मैं निकाल लेती हूँ। और उसके बाद हम लोग यहाँ पर प्लेन वाइट कलर की whipped cream से इसके नीचे की बॉर्डर भी बना देंगे। आप चाहे तो यहाँ पर किसी भी नोज़ल का भी यूज़ कर सकते हैं, अलग-अलग नोज़ल से भी इसकी बॉर्डर की डिज़ाइन बना सकते हैं। आज हमने यहाँ पर बहुत ही सिंपल decoration किया है क्योंकि ये जो ग्लिटरी इफेक्ट है गाइस, shimmer इफेक्ट है, उसी से ही हमारा केक बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। तो ज़्यादा decoration करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। सिर्फ एक rose flower मैंने यहाँ पर येलो कलर की whipped cream से बना दिया है। ये फ्लावर भी अगर आपको बनाना नहीं आता है तो आप मेरा एक वीडियो देख सकते हैं, वहाँ पर मैंने बिना नोज़ल के और नोज़ल के साथ भी ये rose flowers कैसे बनाने हैं वो भी वीडियो आपके साथ शेयर किया है। उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। तो यहाँ पर हमारे फ्लावर के ऊपर भी मैंने येलो कलर वाला shimmer डाल दिया है। अब इसे बस हम लोग केक के ऊपर सजा देंगे तो हमारा केक और भी ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। ये कभी आप rose flowers वगैरह केक के ऊपर सजा रहे हैं गाइस तो उसके नीचे एक बेस देना बिल्कुल भी ना भूलिए, क्योंकि उससे हमारा जो फ्लावर है वो और भी ज़्यादा रियल लगता है, थोड़ा सा उभर कर आता है। देखिए कितना खूबसूरत हमारा केक लग रहा है। इसके साइड में चाहे तो आप ग्रीन कलर की whipped cream से पत्ते भी बना सकते हैं, लीव्स वगैरह, लेकिन मैंने यहाँ पर यह रेडीमेड इस तरह के जो लीव्स मिलते हैं वो इसके साइड में लगा दिए हैं। देखिए हमारा shimmer cake without any pump बिल्कुल तैयार है। और देखिए घर की चाय वाली छलनी से हमने इसे डेकोरेट किया है। इसे देखकर कोई भी नहीं कहेगा कि हमने ये केक घर पर बनाया है। एकदम बेकरी स्टाइल परफेक्ट shimmer वाला Red velvet cake हमारा घर पर ही बनकर तैयार है। तो एक बार इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करना और आपको ये मेरी चाय वाली छलनी की ट्रिक कैसी लगी मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और ये रेसिपी, ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए गाइस, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care.